Hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy के सारे डिवाइस के तीन कूल टिप्स बताने वाला हूँ, या कह सकते हैं Samsung Galaxy A30s के तीन कूल टिप्स बताने वाला हूँ। दोस्तों ये जो टिप बताने वाला हूँ ये छोटे छोटे टिप्स हैं, अगर आप इनको यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको और मज़ा आ जाएगा और आपके जो टास्क हैं बहुत ईजी हो जाएंगे। जो ये मैं ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, ये मैंने खुद यूज़ करता हूँ, उसके बाद आपको बताने वाला हूँ कैसे यूज़ करना है, कहाँ कहाँ आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों हो सकता है कि तीन में से एक आध दो आपको पता हो, तो एक आध तो मेरे ख्याल से बिल्कुल नहीं पता हो, जो कि मुझे ऐसा लगता है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों सबसे पहला जो टिप है ये वो है डबल टैप को लेके। दोस्तों जैसे कि मैंने मान लो आप अपना मोबाइल को लॉक कर लेते हैं, लॉक करने के बाद आपको अनलॉक करना हो या अगर आपको स्क्रीन ऑन करना हो तो आपको बार बार यहाँ लॉक पे क्लिक करना रहता होगा, तब आप आके आके स्क्रीन ऑन होती होगी। बट अब मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप अपने डबल टैप से भी स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे ये स्क्रीन ऑन हो जा रही है दोस्तों, ये ऑफ नहीं होगी क्योंकि Samsung A30s में ऑफ का फीचर नहीं है। बाकी कुछ गैलेक्सी में उसमें ऑफ का भी फीचर आएगा डबल टैप पे, बट यहाँ पर ऑन का फीचर दिया गया। आप डबल टैप जैसे ही करेंगे वो वहाँ पर ऑन हो जाएगा और जिससे आप इजीली अपने फिंगरप्रिंट से या फिर फेस अनलॉक से इजीली उसको अनलॉक कर पाएंगे अपने डिवाइस को। डबल टैप से अगर आपको टाइम वाइम भी देखना हो तो सिंपली आप डबल टैप कहीं भी करेंगे तो ये काम करना चालू कर देता है। दोस्तों इसको ऑन कैसे करें, इसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको एडवांस फीचर का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। आपको जाना है यहाँ एडवांस फीचर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप एडवांस फीचर वाले ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पर आपको जो मिलने वाला है दोस्तों, सबसे नीचे आप यहाँ पर आएंगे, थोड़ी सी नीचे आपको यहाँ ऑप्शन मिल रहा है मोशन एंड गैजेट्स का, आपको उसमें जाना है और वहाँ सबसे ऊपर आप देखेंगे डबल टैप टू वेकअप की आपको उसको मिल रहा होगा, सबसे ऊपर ही लिखा हुआ है, आपको उसको ऑन कर लेना है। डबल टैप टू वेकअप लिखा हुआ है, turn on the screen when double tap it, तो आपको उसको ऑन कर लेना है और आप इसके उसका यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों जो दूसरा फीचर बताने वाला हूँ वो है नोटिफिकेशन पैनल को लेके। आप देख रहे होंगे मैं कोई से भी स्क्रीन पे इजीली उसको नीचे कर देता हूँ, यहीं से ऊपर कर दूंगा तो आप देख रहे हैं यहीं से नीचे आ जाएगा और यहीं से वापस ऊपर चली जाएगी नोटिफिकेशन। आपको दिख रहा होगा कितने ईजिली आप ऐसा कर सकते हैं। बट आपको क्या होता होगा, किसी किसी मोबाइल में जिन्होंने इनेबल नहीं करा तो उनको एक एक करके ऊपर से नीचे करना होगा। मैं कहीं से भी स्क्रीन से भी करूँगा तो ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन नीचे आ जाएगा कहीं से भी। तो इस फीचर को ऑन कैसे करें, इसके लिए ऑन करने के लिए आपको करना क्या होगा, थोड़ी देर यहाँ प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा होम स्क्रीन सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है होम स्क्रीन सेटिंग पे और यहाँ पर आपको swipe down for notification panel आपको दिख रहा होगा, आपको इसको इनेबल करना है। यहाँ पर आप इसकी नरेशन पढ़ेंगे तो उसमें लिखा भी हुआ है open the notification panel by swiping down anywhere on home home screen. तो ये बाय डिफॉल्ट बंद रहता है, आप उसको ऑन कर लेना है। तो आप मैं कहीं से भी करेंगे, आप कहीं से भी नीचे करेंगे तो नोटिफिकेशन पैनल नीचे आ जाएगा और वहीं से ऊपर चला जाएगा, जो कि बहुत ही यूजफुल फीचर और छोटा सा ट्रिक है। उसके बाद जो बताने वाला हूँ दोस्तों, जो कि मुझे सबसे बेस्ट लगता है जो ट्रिक है, तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने इंस्टाग्राम पे या कहीं भी आप जा सकते हैं, बट मैं इंस्टाग्राम पे यूज़ करके दिखाने वाला हूँ आपको। इंस्टाग्राम पे जाने के बाद आपको करना क्या है, वहाँ पर जाना है आपको क्रिएट स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्रिएट स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पर क्रिएट पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो पहला टैग मिलेगा ए लिख के, तो आपको यहाँ पर कुछ भी लिख लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, जैसे आपने यहाँ पर ले तो लिया, यहाँ पर आपको फ़ोटोज़ इंसर्ट करनी है बहुत सारी, पर फोटो यहाँ से इंसर्ट ऐसे होंगी नहीं। तो अगर आपको यहाँ पर फ़ोटो इंसर्ट करना है तो ये जो कि प्री इंस्टॉल फीचर है samsung के मोबाइल में, तो उसको लेके आप कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर मान लो इसी चीज़ का एक मैंने स्क्रीनशॉट लिया जिसकी फ़ोटो क्लिक हो गई। अब मुझे यही का यही यहीं पर इंसर्ट करना है, तो सिंपली अब मैं यहाँ पर टैप करूँगा। यहाँ टैप करने के बाद क्लिप करूँगा और यहाँ पर क्लिप गार्ड पे जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। तो आप देखेंगे यहीं का यहीं पेज आ गया है। बट ये तो मैंने स्क्रीनशॉट लेके बताया, बट अगर आपको कोई फ़ोटो को यहाँ पर लाना हो तो सिंपली आपको करना क्या है, कोई सी भी फ़ोटो पे जाना है जिस फोटो को आपको इंपोर्ट करना है। तो लाइक मैंने यहाँ पर अपनी मैंने यही वाली फ़ोटो को मुझे वहाँ लेके जाना है, तो मैंने यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लिया, क्योंकि ऐसे तो एक्सपोर्ट होगी नहीं। ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया। स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों होता क्या है, आप देखेंगे यहाँ पर आप आएंगे, जैसे ही अब मैं यहाँ पर दोबारा क्लिक करूँगा तो आप यहाँ क्लिप, आपको samsung कीबोर्ड में एक फीचर मिलता है जो कि प्री इंस्टॉल रहता है। यहाँ पर जाएंगे क्लिप कार्ड का, वहाँ पर देखेंगे जो आपने स्क्रीनशॉट लिया लास्ट वहाँ पर आ चुका है। अब सिंपली आपको यहाँ क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आ गया है। आप चाहें तो इसको क्रॉप भी कर सकते हैं थोड़ा सा। ये मैंने इसलिए ऊपर जल्दी जल्दी में ले लिया, आप इजीली बहुत अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हैं। जितनी चाहे आप यहाँ फ़ोटो को इम्पोर्ट करें, सबका इसके स्क्रीनशॉट लेके आप जितनी चाहें फ़ोटो को यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके आप इंपोर्ट कर सकते हैं। आप देखते हैं आप कोई कुछ आएगा नहीं, क्योंकि अब मैंने बहुत ही अच्छे से इसकी स्क्रीनशॉट लिया। आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिप गार्ड पे जाना है। क्लिप गार्ड करने के जाने के बाद आप उसको यहाँ से ऐसा पेस्ट कर सकते हैं, और चाहें तो बाद में इसका कलर जो है आप अपने हिसाब से उसको मिलता जुलता जो कलर है इसका आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं, जिससे पूरी चीज़ें यहाँ पर आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। तो आप इन क्लिप कार्ड का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। स्क्रीनशॉट पे क्लिप कार्ड का ये कहीं भी आप इसको सेंड करना चाहें, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या कहीं भी जहाँ जहाँ ये सपोर्ट करता है वहाँ से आप डायरेक्टली स्क्रीनशॉट सेंड कर पाएंगे। सिंपली क्लिप कार्ड में यूज़ करके आपको बार बार वहाँ से पेस्ट वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, सिंपली वहीं से आप उसको यूज़ कर पाएंगे, जो कि मुझे सबसे अच्छा फीचर लगता है दोस्तों। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कौन सा इसमें सबसे अच्छा फीचर लगा। तो थैंक यू
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी हो तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।